आज इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे बिहार के भागलपुर जंक्शन पर जो बम मिला था उसको लेकर के क्या कुछ जानकारी निकल कर सामने आई है। चूँकि पूरा अपडेट सामने आ चुका है तो चलिए इस वीडियो अपडेट में आपको भी हम बता दिए चलते हैं क्या कुछ हुआ था और इसमें क्या कुछ अपडेट अब तक निकलकर सामने आ पाया है। इस वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल बिहार के भागलपुर रेलवे स्टेशन में बम मिलने की अफवाह के बाद bhagalpur railway station पर सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। चप्पे चप्पे पर रेलवे सुरक्षा बल वो रेल पुलिस के जवान तैनात दिखे। इसी बीच जो रिपोर्ट निकलकर सामने आई है उसमें बताया जा रहा है कि सोमवार को देर रात तकरीबन बारह बजकर पाँच मिनट पर भागलपुर रेलवे स्टेशन परिसर स्थित रेल थाना के पीछे कार पार्किंग में हाई मास्ट लाइट के नीचे बम मिलने से अफवाह से अफरा तफरी मच गई। आरपीएफ के जवान उस बमनुमा वस्तु की जांच में रात तीन बजे तक जुटे रहे। बम निरोधक दस्ता को बुलाया गया और श्रावणी मेला को लेकर जिले में हाई अलर्ट, जिला प्रशासन से लेकर केंद्रीय सुरक्षा एजेंसी की तैनाती, अतिरिक्त पुलिस बल मंगवाने के साथ साथ रेल पुलिस की अपनी पुख्ता तैयारी के बीच रेलवे स्टेशन परिसर में बम मिलने की सूचना से लोगों के बीच दहशत का माहौल बन गया। हालांकि जब जांच हुई तो पता चला कि शरारती तत्वों ने कागज में लपेटकर ठंडा के बोतल में रस्सी से बांधकर रेलवे परिसर में फेंक दिया था। माचिस की तिल्लियां वो कागज से बोतल भरा था और बम निरोधक दस्ता की जांच के बाद स्पष्ट हुआ कि वह बम नहीं था, बल्कि इसे बम की तरह तैयार करके परिसर में फेंका गया था, जिससे अफवाह फैल सके और इसमें भगदड़ मच सके। हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं है, लेकिन आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट के लिए अन्य ट्रेनों की जानकारी हम लगातार आपको देंगे और इस वीडियो के माध्यम से आपको हमने लेटेस्ट वीडियो बता दिया जो कि कल इस पर हमने लेटेस्ट अपडेट डाला था। मालदा रेलखंड से निकलने वाली नई ट्रेनों के अन्य अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें और इसके अलावा कोई सवाल पूछना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में छोड़े जाएँ।